अरुण चिब। kashmir के Shopian में चल रहे encounter में सुरक्षा बलों ने लश्कर तैयबा के दो आतंकवादियों को मार गिराया है। इसके बारे में जानकारी देते हुए एडीजीपी kashmir ने एक ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने बताया कि सुरक्षा बलों और मिलिटेंट्स के बीच में मुठभेड़ शुरू हुई आज मंगलवार को और वहाँ पर दो जो है लश्कर तैयबा के आतंकवादियों को इस encounter के दौरान जो है मार गिराया गया है। अभी भी एक सर्च ऑपरेशन वहाँ पर लगातार चल रहा है और जो मारे गए आतंकवादी हैं उनकी पहचान मौरिफत मकबूल और जाजिम फारूक के नाम से हुई है। और जाजिम फारूक जो है, जाजिम फारूक एलाइस अबरार, इसके बारे में जानकारी देते हुए बताया कि ये वो टेररिस्ट है जो कि अनंतनाग में एक कश्मीरी पंडित संजय शर्मा की जो किलिंग हुई थी उसमें ये इन्वॉल्व था। एक बहुत बड़ी जो एक सफलता हासिल हुई है सुरक्षा बलों को और आज सुबह ये encounter स्टार्ट हुआ। यहाँ पर टेररिस्ट और आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच में जो है मुठभेड़ शुरू हो गई और Shopian के अलशीपुरा एरिया में ये इस समय encounter वहाँ पर चल रहा है। पुलिस और सुरक्षा बलों को यहाँ पर मिलिटेंट के होने की जानकारी मिली थी, जिसके बाद एंटी मिलिटेंसी एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशन शुरू किया गया और इस दौरान इन encounter में जब फायरिंग्स हुई तो दो आतंकवादियों को मार गिराया गया है। आप पिछले महीने सितंबर में एक इसी तरह का अनंतनाग में एक encounter हुआ था, काफ़ी भयानक वहाँ पे encounter चला था, लेकिन इस बीच में सुरक्षा बलों को काफ़ी नुकसान पहुँचा था, जिसमें आपको जानकारी दे दें कि आर्मी का कर्नल और मेजर जो है वो शहीद हुए थे और jammu kashmir पुलिस के एक डीएसपी वो भी इसमें शहीद हुए थे और अनंतनाग के कोकरनाग के गडूल एरिया में ये encounter वहाँ पे चला था। और इस बार लगातार जो है जिस तरह से ये मौसम में बदलाव हो रहा है, लगातार कोशिश होती है आतंकवादियों की कि वो jammu की ओर वहाँ से भारत की तरफ सीमाओं में आने की कोशिश करते हैं। और इस बीच में हालांकि जो अलर्ट सुरक्षा बल हैं उन्होंने भी इसका कड़ा जवाब दिया है। जब उन्होंने देखा कि इस एरिया में यहाँ पर मिलिटेंट होने की जानकारी मिली है तो एक इस तरह का एक ऑपरेशन वहाँ पर चलाया गया, एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशन। इस बीच में encounter स्टार्ट हो गया और इसमें दो लश्कर तैयबा के जो आतंकवादी मारे गए हैं। ये अभी तक की फ़िलहाल जो लेटेस्ट अभी जानकारी मिली है। अभी भी वहाँ पर सर्च चल रहा है, यानी कि जो ऑपरेशन है अभी भी वहाँ पर जारी है। एडीजीपी kashmir ने इसके बारे में पूरी जानकारी देते हुए ये बताया।